जय हिंद साथियों, आज हम अपने इस नए वीडियो में हम संविधान की अपनी संविधान के अपने अगले टॉपिक पर चर्चा करेंगे। और जैसा कि अभी तक हमने देखा था अपनी आगामी उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती 2021 के की लिखित परीक्षा के संदर्भ में संविधान में मौलिक अधिकारों तक हमने बात की थी कि मौलिक अधिकार कौन कौन से हैं। समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार और संवैधानिक उपचारों का अधिकार। इतनी बातें हमने की थी। और आज जो हमारा अगला टॉपिक है वह है नीति निदेशक सिद्धांत। साथियों, नीति निदेशक सिद्धांत एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है अपनी आगामी परीक्षा के संदर्भ में। और अब हम ये पढ़ते हैं कि नीति निदेशक सिद्धांत क्या है, कहां से लिए गए हैं और संविधान में कहां पे इसका वर्णन किया गया है। साथियों, हमने इससे पहले की क्लास में, इससे पहले के वीडियो में चर्चा की थी कि जो नीति निदेशक सिद्धांत हैं इनको आयरलैंड से लिया गया था। आयरलैंड से लिया गया था का मतलब है आयरलैंड के संविधान से। एक बातें तो ये हो गई नीति निदेशक सिद्धांत के बारे में कि इसे आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। और इसमें एक दूसरी बात यह है कि नीति निदेशक तत्व या नीति निदेशक सिद्धांत, इनका उद्देश्य भारत में कल्याणकारी राज्य की कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना है। तो नीति निदेशक सिद्धांत जिसका वर्णन संविधान के भाग चार तथा अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन के मध्य नीति निदेशक तत्वों का वर्णन संविधान के भाग चार एवं अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन के बीच में इसका वर्णन किया गया है। और नीति निदेशक सिद्धांत को आयरलैंड के संविधान से लिया गया है और नीति निदेशक सिद्धांत का जो उद्देश्य है वह भारत में कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना है। नीति निदेशक सिद्धांत या नीति निदेशक तत्व का जो उद्देश्य है वह भारत में कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना है। यह इन सिद्धांतों का उद्देश्य है और इसे संविधान के भाग चार तथा अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन के बीच में इसका वर्णन किया गया है। अब बात करते हैं संविधान के इस भाग में जो अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन है उसमें हमारी जो आगामी परीक्षा है उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती दो हज़ार इक्कीस UPSI 2021, उसमें जो महत्वपूर्ण अनुच्छेद हैं जिनसे परीक्षा में सवाल आ सकते हैं या आते रहे हैं, उनमें जो महत्वपूर्ण अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन के बीच में है उसकी चर्चा हम यहां पर करते हैं और शुरुआत करते हैं अनुच्छेद अड़तीस से। अनुच्छेद अड़तीस से। अनुच्छेद अड़तीस साथियों कहता है कि राज्य राज्य लोक कल्याण की अभिवृद्धि के लिए, शब्दों पर आप ध्यान देंगे और गौर से सुनेंगे, राज्य लोक कल्याण की अभिवृद्धि के लिए एक ऐसी सामाजिक व्यवस्था बनाएगा, राज्य लोक कल्याण की अभिवृद्धि के लिए ऐसी व्यवस्था बनाएगा जिससे लोगों को सामाजिक, आर्थिक तथा राजनैतिक न्याय मिल सके। सामाजिक, आर्थिक तथा राजनीतिक न्याय मिल सके। यह बातें अनुच्छेद 38 में बतलाई गई हैं कि राज्य लोक कल्याण की अभिवृद्धि के लिए ऐसी व्यवस्था बनाएगा जिससे लोगों को सामाजिक, आर्थिक तथा राजनीतिक न्याय मिल सके। यह बातें अनुच्छेद 38 के तहत संविधान में बतलाई गई हैं कि राज्य लोक कल्याण की अभिवृद्धि के लिए ऐसी व्यवस्था बनाएगा जिसमें लोगों को सामाजिक, आर्थिक तथा राजनैतिक न्याय मिल सके। यह बातें अनुच्छेद 38 में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में बतला बतलाई गई हैं। अब हम आते हैं अपने अगले एवं महत्वपूर्ण अनुच्छेद पर, और ये परीक्षा के दृष्टिगत एक महत्वपूर्ण अनुच्छेद है। यहां से प्रायः सवाल वन लाइनर सीधे डायरेक्ट आ जाते हैं और हम इसकी अब चर्चा कर लेते हैं। अनुच्छेद 40। साथियों, अनुच्छेद 40 जो राज्य के नीति निदेशक तत्वों से संबंधित है, उसके तहत अनुच्छेद 40 में क्या बातें कही गई हैं, चर्चा करते हैं हम। अनुच्छेद 40 में ग्राम पंचायतों के, के गठन की बात कही गई है। जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे देश में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव होते हैं और अनुच्छेद 40 के अनुसार जो राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों में है, अनुच्छेद 40 कहता है कि ग्राम पंचायत के गठन की बात इसमें कही गई। अनुच्छेद 40 ग्राम पंचायतों के गठन से संबंधित है और ये एक <clears throat> बहुत ही महत्वपूर्ण अनुच्छेद है और इसको हमें अपनी परीक्षा के दृष्टिगत एकदम दिमाग में बैठाए रखना है कि अगर आ जाता है सवाल कि अनुच्छेद 40 का संबंध किससे है और आपके सामने विकल्प के रूप में 1 2 3 4 ऐसे आपके सामने विकल्प रहेंगे। विकल्प के रूप में आपके सामने दे दे मौलिक अधिकार से संबंधित या मौलिक, मौलिक अधिकार से संबंधित या मूल कर्तव्य से संबंधित या नीति निदेशक तत्व से या नन ऑफ these. तब तो आप बहुत आसानी से बता देंगे कि ये अनुच्छेद 40 नीति निदेशक सिद्धांतों से संबंधित है। लेकिन यहीं पर अगर एक अगला प्रश्न आपसे पूछ दे कि अनुच्छेद 40 का संबंध किससे है और वहां पर आपके सामने विकल्प में बदलाव कर दे और विकल्प दे दे, मान लीजिए विकल्प में राष्ट्रपति की नियुक्ति दे दे, या दूसरे विकल्प के रूप में मौलिक अधिकार दे दे, तीसरे विकल्प के रूप में ग्राम पंचायत का गठन, और चौथे विकल्प के रूप में दे दे इनमें से कोई नहीं। यदि आपके सामने परीक्षा में प्रश्न आता है कि अनुच्छेद 40 का संबंध किससे है और आपके सामने विकल्प है राष्ट्रपति की नियुक्ति, मौलिक अधिकार या ग्राम पंचायत का गठन या इनमें से कोई नहीं, तो आप जानते हैं अनुच्छेद 40 ग्राम पंचायतों के गठन से संबंधित है और आपका आप तुरंत अपना सवाल लगा देंगे, अपना विकल्प तीसरे नंबर पर ग्राम पंचायत के गठन से संबंधित है और इस प्रकार से आप अपने प्रश्नों को सही कर देंगे। यहां इस तरीके से प्रश्न प्रायः कई एग्जाम्स में आए हैं और आगे भी आने की पूरी संभावना है, खासकर अपनी आगामी उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती 2021 के संदर्भ में यह अनुच्छेद बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब हम आगे बढ़ते हैं और एक अगले और महत्वपूर्ण अनुच्छेद की बात कर लेते हैं नीति निदेशक तत्वों के सिद्धांत के संबंध में, और यह अनुच्छेद है 44। साथियों, अनुच्छेद 44 यह एक समान नागरिक संहिता से संबंधित है। अनुच्छेद 40 एक समान नागरिक संहिता से संबंधित है और यह अनुच्छेद 44 में यह बात एक समान नागरिक संहिता से संबंधित है। इसका, इसको अंग्रेजी में कहते हैं यूनिफॉर्म सिविल कोड। ये प्रायः आप लोग इसकी चर्चा अपने समाचार पत्रों में एवं पत्र पत्रिकाओं में, न्यूज चैनल्स में देखते होंगे कि अनुच्छेद 40 यह एक समान नागरिक सिविल संहिता से संबंधित है। नया इसको यूं कह दीजिए कि नागरिकों के लिए नागरिकों के लिए एक समान सिविल, अनुच्छेद 44 नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता से संबंधित है, अनुच्छेद 44। अब इसमें एक और महत्वपूर्ण अनुच्छेद है, हम यहां पर जरा सा अब उसकी भी चर्चा कर लेते हैं। अनुच्छेद 44 में साथियों एक एक अनुच्छेद में इसी तरीके से नीति निदेशक तत्वों के सिद्धांत में एक एक अनुच्छेद में कल्याणकारी राज्य की स्थापना हेतु जितने भी इनिशिएटिव्स आवश्यक हैं वो उनका प्रावधान इसमें किया गया है। और जिसमें अनुच्छेद 38 की बात हमने की, 40 की बात की, 44 की बात की, और इसमें एक अगला अनुच्छेद है वह है अनुच्छेद 50। यह भी परीक्षा के लिहाज से बहुत महत्वपूर्ण है। और अनुच्छेद 50 क्या कहता है? अनुच्छेद 50 कहता है कार्यपालिका एवं न्यायपालिका का पृथक्करण। कार्यपालिका, जो हमारी कार्यपालिका है, जो संघीय कार्यपालिका है उसकी बात हो रही है, या राज्य स्तर पर जो राज्य की कार्यपालिका है, एवं न्यायपालिका, न्यायपालिका मतलब जुडिशियरी सिस्टम। तो अनुच्छेद 50 कार्यपालिका एवं न्यायपालिका के पृथककरण की बात करता है, अनुच्छेद 50।
यह तो हुआ अनुच्छेद 50। अब कुछ और भी अनुच्छेद हैं जो राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों के तहत आते हैं और उसको भी हम एक एक करके देख लेते हैं। और जिसमें से एक तो महत्वपूर्ण अभी एक अनुच्छेद इसी में है, वह है अनुच्छेद 350 का और 351। ये दो अनुच्छेद हैं जो नीति निदेशक सिद्धांतों के रूप में ही कार्य करते हैं। 350 का और 351, ये संविधान के जो भाग 4 और अनुच्छेद 36 से 51 है, ये उनके बीच में तो ये नहीं आते हैं, लेकिन यह भी इसी के रूप में कार्य करते हैं नीति निर्देशक सिद्धांतों के रूप में। और इसमें जो 350 का है यह है प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा देना, मातृभाषा में शिक्षा देना। अनुच्छेद 350 का कहता है प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा देना, और 351 यह कहता है हिंदी को प्रोत्साहन देना, हिंदी को प्रोत्साहन देना। यह जो अनुच्छेद है साथियों 350 का और 351, इसको भी, यह अनुच्छेद भी राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों के समान ही कार्य करते हैं, इसलिए इनका अध्ययन करने के साथ साथ भी इसका भी अध्ययन कर लिया जाता है, ताकि परीक्षा में यदि प्रश्न आए तो अगर हम इसका अध्ययन किए हैं इसी के साथ नीति निर्देशक तत्वों के साथ, तो हम पूछे जाने वाले प्रश्नों का आस-, जवाब आसानी से दे देंगे। अगर प्रश्न इन सब विषयों से आता है कि अनुच्छेद 350 का अथवा अनुच्छेद 351 किससे संबंधित है, तो 350 का प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा देने से, तथा अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन हिंदी को प्रोत्साहन देने से संबंधित है। यह बातें राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में कही गई हैं। आइए हम एक नजर डाल लेते हैं मूल कर्तव्य पर, क्योंकि अगला जो भाग है वह है मूल कर्तव्य। मूल कर्तव्य और इसे संविधान के भाग चार क तथा अनुच्छेद इक्यावन क में मूल कर्तव्यों को वर्णित किया गया है। मूल कर्तव्यों को संविधान के भाग चार क तथा अनुच्छेद तीन अनुच्छेद इक्यावन क में इसका वर्णन किया गया है। और हम देखते हैं कि मूल कर्तव्य के बारे में और ज्यादा जानकारी हम लेते हैं। साथियों, मूल कर्तव्य को रूस के संविधान से लिया गया था। मूल कर्तव्यों को रूस के संविधान से लिया गया था। इसमें तीन चार बातें हम देखते हैं, जिसमें से एक बात है मूल कर्तव्यों को रूस के संविधान से लिया गया था। और इसमें अगली बात देखते हैं कि इनकी संख्या ग्यारह है। मूल कर्तव्य भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्य कितने हैं? इनकी संख्या ग्यारह है। मूल कर्तव्यों की संख्या ग्यारह है। एक बात इसमें रूस के संविधान से मूल कर्तव्यों को लिया गया है। एक बात दूसरी है कि मूल कर्तव्यों की जो संख्या है वह ग्यारह है। और अगली जो बात है वह है कि इसे संविधान के बयालीसवें संशोधन, इसकी चर्चा हम पहले भी किए हैं। संविधान के बयालीसवें संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा लागू किया गया था। मूल कर्तव्यों को भारतीय संविधान के बयालीसवें संशोधन 42 संविधान के बयालीसवें संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा संविधान के बयालीसवें संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा लागू किया गया था मूल कर्तव्य। और इसमें अगली बात हम देख लेते हैं कि जब मूल कर्तव्यों को इस संशोधन के द्वारा लागू किया गया तो किसी न किसी के सुझाव पर लागू किया गया होगा, कोई समिति बनाई गई होगी, उस समिति ने इसका अध्ययन किया होगा और अध्ययन के बाद जो है संविधान संशोधन द्वारा इसे लागू किया गया होगा। तो जिस समिति की अनुशंसा पर मूल कर्तव्यों को संविधान के बयालीसवें संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा लागू किया गया, उस समिति का नाम था सरदार स्वर्ण सिंह समिति। यह एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है साथियों कि मूल कर्तव्य को रूस के संविधान से लिया गया, इनकी संख्या ग्यारह है, मूल कर्तव्यों की संख्या ग्यारह है। मूल कर्तव्यों को संविधान के बयालीसवें संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा लागू किया गया था और मूल कर्तव्यों को जिस समिति की अनुशंसा पर लागू किया गया था वह थी सरदार स्वर्ण सिंह समिति। किसकी अध्यक्षता थी उस समिति में? सरदार स्वर्ण सिंह समिति की समिति थी और सरदार स्वर्ण सिंह इसकी अध्यक्षता कर रहे थे। तो चार बातें इसमें जो हमें याद रखनी है लिखित परीक्षा के संबंध में, वो ये है कि मूल कर्तव्य को भाग चार का एवं अनुच्छेद इक्यावन का में इसका वर्णन किया गया है। मूल कर्तव्य को रूस के संविधान से लिया गया था। मूल कर्तव्यों की संख्या ग्यारह है। संविधान के अनुच्छेद, संविधान के बयालीसवें संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा संविधान में इसे शामिल किया गया था तथा मूल कर्तव्यों को सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अध्यक्षता वाली जो समिति थी, सरदार स्वर्ण सिंह की जो समिति थी, इनकी समिति की अनुशंसा पर सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा या अंग्रेजी में रिकमेंडेशन पर शामिल किया गया था। सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर मूल कर्तव्यों को संविधान के बयालीस बयालीसवें संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा लागू किया गया था। ये इतनी बातें हम मूल कर्तव्य में पढ़ लेते हैं और इनकी संख्या ग्यारह है। एक बार चर्चा कर लेते हैं। वैसे भी ये मूल कर्तव्य किताब में बहुत आसानी से लिखा हुआ है, आप सभी प्रायः जानते हैं। एक जल्दी जल्दी हम चर्चा कर लें मूल मूल कर्तव्य क्या है। जैसे भारत का नागरिक भारत के राष्ट्रध्वज एवं राष्ट्रगान का आदर करे, भारत के संविधान के आंदोलनों को प्रेरित करने वाले जो कारक हैं, जो राष्ट्रवादी हमारे आंदोलन हैं, उनके आदर्शों को अपने हृदय में बसाए रखें, भारत की संप्रभुता, एकता एवं अखंडता को सुरक्षित रखें एवं उसे अक्षुण्ण बनाए। ये सब भारत के मूल कर्तव्य हैं जिनकी संख्या ग्यारह है। इसमें इतनी ही बात आती है कि इनकी संख्या कितनी है। जैसे मौलिक अधिकार है उनकी संख्या ग्यारह है, वैसे मूल कर्तव्य है इनकी संख्या, मौलिक कर्तव्य कर, मौलिक अधिकार की संख्या छह है और मूल कर्तव्य की संख्या ग्यारह है। और बाकी सारी बातें यहां पर लिखी गई हैं, आपने सारी बातें अब जान गए हैं। एक बार फिर से हम रिवाइज कर लेते हैं कि मौलिक कर्तव्य की संख्या तो छह है, लेकिन मूल कर्तव्य की संख्या ग्यारह है। मूल कर्तव्य को रूस के संविधान से लिया गया है।
और मूल कर्तव्य को सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर बयालीसवें संशोधन 1976 द्वारा इसे संविधान में लागू किया गया। ये बातें हो गई मूल कर्तव्य में। अब हम अपनी अगली क्लास में देखेंगे संघीय कार्यपालिका को। अगली क्लास में देखेंगे संघीय कार्यपालिका को। अभी तक हमने नीति निर्देशक सिद्धांत को देखा, मूल कर्तव्य देखा, मौलिक अधिकार देखा। एक अंतर मैं बताता हूं, नीति निदेशक सिद्धांत एवं मौलिक अधिकार, इन दोनों में एक एक बात आप नोट कर लेंगे कि मौलिक अधिकार इसे न्यायालय द्वारा लागू किया जा सकता है, जबकि नीति निर्देशक सिद्धांत इसे न्यायालय द्वारा लागू नहीं किया जा सकता। मौलिक अधिकार को न्यायालय द्वारा लागू किया जा सकता है एवं नीति निर्देशक सिद्धांत को न्यायालय द्वारा लागू नहीं किया जा सकता है। ये एक मोटी मोटी बात जो है आपको दिमाग में बैठाए रखनी है। यदि परीक्षा में प्रश्न आते हैं तो इसका प्रश्न का उत्तर आप बहुत ही आसानी से दे देंगे। और अब हम अपनी अगली कक्षा में संघीय कार्यपालिका के संबंध में चर्चा करेंगे। संघीय कार्यपालिका, तब तक आप जो चीजें यहां पर बतलाई गई हैं उसका अध्ययन करते रहें। जो बातें आपको कम समझ में आए या न समझ में आए उससे आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। यदि साउंड को सुनने में कोई दिक्कत हो तो आप उसे बता सकते हैं वीडियो के कमेंट सेक्शन में। और यहाँ पर जो लिखी गई बातें हैं, हैंडराइटिंग समझने में भी अगर दिक्कत हो या किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम हो, आप उसे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। जो भी आपके डाउट्स होंगे उसको मैं आपको क्लियर करूंगा। तब तक आप एक एक बिंदुओं को पढ़ते रहें और अपनी परीक्षा की तैयारी करते रहें। तब तक साथियों मिलते हैं हम संघीय कार्यपालिका के साथ अपनी अगली क्लास में। तब तक नमस्कार, जय हिंद।